नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। तो आज के VIDEO LECTURE में हम ऐसे हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे, जैसे कि आपका जो पेशाब है वो लाल रंग का दिखाई देता है या फिर गुलाबी रंग का या फिर भूरे रंग का। साथों साथ क्या होता है कि आपका जो पेट है उसके ऊपरी हिस्से में काफ़ी ज़्यादा जो है वो दर्द महसूस होता है। तीसरा सिम्टम हम देखें तो कमर में तेज दर्द होता है, जो बैक का जो पोर्शन होता है वहाँ पे, या फिर आपका ये जो गर्दन का भाग है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा दर्द आप महसूस करते हैं। चौथा सिम्टम्स हम देखें तो जब भी आप पेशाब करने जाते हैं, यूरिन करने जाते हैं, तो आपको काफ़ी ज़्यादा दर्द और जलन महसूस होती है। फिर पांचवा हेल्थ प्रॉब्लम या फिर हम सिम्टम देखें तो पेशाब मार्ग में खून के थक्के होने के कारण जब भी आप यूरिन करते हैं तो यूरिन के साथ जो है वो ब्लड आने लगता है। और छठा सिम्टम हम देखें तो जो पेशाब का कलर है, पेशाब का जो रंग है वो बदलने लगता है। तो ये जो सभी सिम्टम्स है वो इंडिकेट करते हैं कि hematuria की बीमारी हो सकती है। hematuria की, जिसको हम सामान्य भाषा में पेशाब में खून आने की बीमारी कहते हैं। तो चलिए सीखते हैं डिटेल में ये प्रॉब्लम के बारे में और जानेंगे कि उसका सॉल्यूशन क्या है, कैसे हम ये प्रॉब्लम को रोक सकते हैं और कैसे उसका उपचार हो सकता है। तो ये सब अलग-अलग चैप्टर्स है वो हम कवर करेंगे आज के VIDEO LECTURE में। तो शुरुआत करते हैं पहले चैप्टर से। तो अ, सबसे पहले उसका बेसिक इंट्रोडक्शन जानते हैं। तो पेशाब में खून आने की जो समस्या है उसको हम medical टर्म्स में hematuria कहते हैं। और स्पेशली जो आपकी यूरिनरी ट्रैक है पूरा, उसके अंदर कोई संक्रमण हुआ है, कोई इन्फेक्शन हुआ है, तो उसके कारण ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। तो अ, ये जो प्रॉब्लम हो काफ़ी सारे रीजंस की वजह से हो सकती है कि आपकी यूरिनरी ट्रैक के अंदर कोई ब्लॉकेज है या फिर कोई इन्फेक्शन है, तो उसके कारण ये हो सकता है। तो अगर आपको कोई भी ऐसा सिम्टम्स शुरू होता है तो तुरंत आपको उसका जांच कराना चाहिए, उसका निदान कराना चाहिए कि जिससे आगे जाके ये प्रॉब्लम काफ़ी बड़ा ना हो। Because क्या होता है कि अगर काफ़ी लंबे समय तक ये प्रॉब्लम रहती है तो आगे जाके आपके किडनीज के ऊपर असर हो सकती है, किडनी खराब भी हो सकती है। तो उसके कुछ रीजंस हम देखें तो शुरुआत होती है यूटीआई से, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, कि जो आपके पेशाब मार्ग में संक्रमण होता है और वो ज़रूरत पड़ने पर आप प्रॉपर उसकी ट्रीटमेंट नहीं कराते तो ये इन्फेक्शन और ज़्यादा फैलता है और आगे जाके पेशाब में खून भी आ सकता है, जैसे कि पाइलोनेफ्राइटिस की कंडीशन है, सिस्टाइटिस है, यूरिनरी स्टोन डिसीज है, मतलब कि जिसको हम किडनी स्टोन कहते हैं, और जो प्रोस्टेट होता है उसकी जो साइज़ है वो बढ़ जाती है।
तो उसके कारण ये प्रॉब्लम हो सकता है। फिर मेंस्ट्रुएशन के कारण भी महिलाओं के अंदर ये प्रॉब्लम हो सकती है, उनके पेशाब में खून आना। फिर एंडोमेट्रियोसिस की कंडीशन है, किडनी डिसीज हुई है कोई, या फिर आपका जो यूरिनरी ट्रैक है उसके अंदर किसी तरह से इंजरी हुई है, और वो इंजरी होने का रीज़न कई बार होता है किडनी स्टोन, कि मान लो कि यहाँ पे कोई स्टोन फंसा हुआ है और वो स्टोन जैसे जैसे आगे पास होने का ट्राई करता है तो वो स्टोन क्या करता है कि आपकी यूरिनरी ट्रैक को डैमेज करता है और उसके कारण भी पेशाब में खून आ सकता है, या फिर कोई फिजिकल इंजरी हुई है आपको वहाँ पे तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। सिकल सेल डिसीज के कारण भी हो सकता है। फिर कॉन्स्टिपेशन लंबे समय तक आपको रहती है, या फिर डायरिया रहते हैं, आप काफ़ी ज़्यादा हैवी वेट लिफ्ट करते हैं, मतलब कि वजन उठाना होता है आपको काफ़ी ज़्यादा। प्रेगनेंसी में ये एक सिम्टम बनता है। अगर कोई ओबेस से लो फाइबर डाइट लेता है, मतलब कि आपके डाइट में फाइबर कम है और फाइबर कम होगी तो कॉन्स्टिपेशन होगा, और कॉन्स्टिपेशन होगा तो ये प्रॉब्लम हो सकती है। और स्ट्रेनिंग जब आप पास करते हैं आपका स्टूल, तो ऐसे कारण भी पेशाब में खून आ सकता है। तो ऐसे ही आपको अलग-अलग बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है, उनके उपचार के बारे में सीखना अच्छा लगता है, तो आप हमारी बुक परचेस कर सकते हैं। तो डिसीजन ट्रीटमेंट जो बुक है वो अब हमारा रेडी है, जिसको आप ऑर्डर कर सकते हैं। और ऑर्डर करने के लिए आप ये दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, या फिर आप पिन कमेंट या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करके डायरेक्टली हमारे ये बुक को ऑर्डर कर सकते हैं। कुछ और रीज़न देखिए ये प्रॉब्लम के, तो कैंसर भी है कि अगर किसी को कैंसर हुआ है, जैसे कि ब्लेडर में कैंसर है या फिर किडनी के अंदर कोई कैंसर हुआ है, उसके अलावा यूरेट्रल है, यूरेथ्रल है, या फिर प्रोस्टेट कैंसर। तो अगर किसी को यूरिनरी ट्रैक के अंदर कहीं पे भी कैंसर होता है तो उसका एक सिम्टम बनता है ये पेशाब में खून आना। तो सिम्टम्स हम देखें तो जैसे हमने आगे भी डिस्कस किए, तो पेनफुल यूरिनेशन, यानी कि जब आप यूरिन पास करने जाते हैं तब आपको दर्द होता है और जलन भी होती है और बार-बार पेशाब करने जाना होता है। फिर उल्टी हो सकती है या फिर जी घबराता है, वॉमिटिंग जैसा फील होता है, बुखार भी आता है, उसके कारण ठंड लगती है और आपको बैक पेन हो सकती है, या फिर लोअर एब्डोमेन में, मतलब कि जैसे पेट के निचले हिस्से में या फिर कमर में दर्द हो सकता है। तो अब जानना जरूरी है कि ये प्रॉब्लम का निदान कैसे हो, कैसे हम उसको डायग्नोस कर सकते हैं। तो यूरिन एनालिसिस यहाँ पे काफ़ी ज़रूरी बनती है, जिसके अंदर यूरिन कल्चर टेस्ट किया जाता है, स्पेशली यूरिन सैंपल को कलेक्ट करके यूरिन साइटोलॉजी की जाती है। फिर सबसे ज़्यादा ज़रूरी है साइटोस्कोपी और अल्ट्रासाउंड। यहाँ पे सबसे पहले कोई भी आपको ये प्रॉब्लम शुरू होती है तो नज़दीकी हॉस्पिटल में जाके यूरोलॉजिस्ट को दिखा सकते हैं, नेफ्रोलॉजिस्ट को दिखा सकते हैं, गायनेकोलॉजी के पास भी जा सकते हैं, गायनेकोलॉजिस्ट के पास, और वो आपका अल्ट्रासाउंड करेंगे और अल्ट्रासाउंड से पता चलेगा कि कहाँ पे क्या प्रॉब्लम है आपके यूरिनरी ट्रैक के अंदर, और यूरिन सैंपल कलेक्ट करके उसकी एक प्रॉपर एनालिसिस करेंगे कि जिससे पता चलेगा, और और ज़्यादा डीप में एनालिसिस करने के लिए सीटी स्कैन और एक एमआरआई का ऑप्शन हमारे पास बनता है। तो अब यह है कि ये प्रॉब्लम को रोके कैसे, कि अगर किसी को ये प्रॉब्लम हुई नहीं है तो कैसे ये प्रॉब्लम को प्रिवेंट कर सकते हैं, because prevention is better than cure. तो अ, सबसे पहला ये बेसिक ये है कि आपको पानी ज़्यादा पीना चाहिए, because kidneys की हेल्दीनेस के लिए ज़रूरी है कि आप पानी ज़्यादा पिए और एटलीस्ट दो से तीन लीटर या फिर तीन से चार लीटर जितना पानी आप दिन में पिए। बैलेंस डाइट लेनी चाहिए, हेल्दी खाना खाना चाहिए, स्मोकिंग करते तो उसको अवॉइड कर दीजिए। फिर आप खाने में एक्सेसिव सॉल्ट लेते हैं, नमक ज़्यादा खाते हैं तो उसको लिमिट कर दीजिए और ज़्यादा मात्रा में नमक ना खाएं, प्रॉपर हाइजीन मेंटेन करें, स्पेशली जो आपके प्राइवेट पार्ट्स है, आपके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है, उसकी अच्छे से साफ सफाई रखें। और यूरिनेट आपको करना ज़रूरी है कि अगर आप कोई फिजिकल एक्टिविटी करते हैं। ट्रीटमेंट के हम ऑप्शंस देखें तो एंटीबायोटिक का ऑप्शंस रहते हैं, because यहाँ पे एक इन्फेक्शन होता है और बैक्टीरिया के कारण भी इन्फेक्शन हो सकता है। फिर डिसीज मॉडिफाइंग एजेंट है, डायूरेटिक्स है और हार्मोन रिलेटेड मेडिकेशंस यहाँ पे ऑप्शंस बनते हैं। तो अ, सबसे पहला जो ऑप्शन है एंटीबायोटिक का, कि अगर कोई इन्फेक्शन है और ये इन्फेक्शन को हमें ट्रीट करना है तो एंटीबायोटिक में ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहता है कि अगर यूटीआई है तो इसमें ओफ्लॉक्स और ऑर्निडाजोल का ये कॉम्बिनेशन काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है, जिसकी एक या दो टैबलेट प्रिस्क्राइब की जाती है खासकर, और पेशेंट दिन में दो बार या फिर दिन में एक बार ये मेडिकेशन ले सकता है। फिर अगर इन्फेक्शन भी है और साथ में आपको बार बार पेशाब करने जाना पड़ता है तो ज़ैनफ्लॉक्स यूटीआई ये काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट है मैनकाइंड का, कि जिसके अंदर फ्लेवॉक्सेट है कि जो यूरिनरी अर्जेंसी को रोकता है और ओफ्लॉक्सासिन जो है वो एंटीबायोटिक का काम करेगा, तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन बनेगा। तीसरा हम देखें तो इंडिविजुअल फ्लेवॉक्सेट भी कोई ले सकता है, यूरिकाइंड करके जो प्रोडक्ट है कि यूरिनरी फ्रिक्वेंसी ये रिड्यूस करता है और डोज रहता है एक या दो टैबलेट पर डे। चौथा ऑप्शन है यूरिकाइंड केएम का जो सचेट आता है, एक न्यूट्रास्यूटिकल काम करता है कि किडनी की हेल्दीनेस के लिए ये जरूरी है, जैसे कि जिसके अंदर पोटेशियम मैग्नीशियम साइट्रेट रहता है, डी मैनोज रहता है और क्रैनबेरी का एक्सट्रैक्ट रहता है कि जो आपकी जो किडनी से उसके हेल्दीनेस के लिए काफ़ी ज़रूरी न्यूट्रास्यूटिकल है कि जो इसमें से आपको मिलता है। पांचवा ऑप्शन यहाँ पे बनता है क्लियर स्टोन के ड्रॉप्स का, या फिर आप रीनल कैलकुली ड्रॉप्स भी यूज़ कर सकते हैं अगर पेशाब में खून आने का रीज़न है किडनी स्टोन।
कि किडनी स्टोन हुआ है और ये किडनी स्टोन के कारण आपके पेशाब के अंदर खून आ रहा है, तो अगर क्लियर स्टोन ड्रॉप यूज़ करें तो 10 से 15 ड्रॉप्स लेने होते हैं हाफ कप जितने पानी में दिन में 3 बार। और ए थर्टी सेवन ड्रॉप्स ले रहे हैं एलन के तो 8 से 10 ड्रॉप लेने होते हैं हाफ कप पानी में, और वो भी दिन में 3 बार जो है वो ले सकता है। सातवां ऑप्शन है हिमालय का हर्बल medicine के अंदर और सिस्टोन के जो टैबलेट्स है, दो टैबलेट दिन में 2 बार लेने होते हैं, 2 टैबलेट सुबह, 2 टैबलेट रात में। अगर ये नहीं लेनी तो आठवां ऑप्शन है सिस्टोन फोर्ट का, वो भी सेम डोज में लिया जा सकता है। तो यहाँ पे बीच में मैं फिर से आपको बता दूं कि हमारी बुक ज़रूर से आप परचेस कर सकते हैं, बीमारियां और उनका उपचार। तो बुक ऑर्डर करने के लिए आप ये दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारे पिन कमेंट या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स को ज़रूर से चेक करें। नाइन्थ ऑप्शन हम देखें तो टैबलेट मान लो कि किसी को सूटेबल नहीं होता तो सिस्टोन की सिरप भी आती है या फिर नीरी करके भी सिरप आती है, तो दोनों में से कोई एक यूज़ की जा सकती है कि जिसका डोज खासकर रहता है 5 एम एल दिन में 2 बार या फिर दिन में 3 बार ले सकता है, एक चम्मच जितना। फिर जो यूरिन एसिडिक हो जाता है कई बार, उसके कारण जलन होती है, तो ये अल्कासोल का ऑप्शन रहता है या फिर अल्का रेट का, कि जो सेम डोज में ले सकते हैं 5 एम एल दिन में 2 या 3 बार। फिर यूरिनरी ट्यूब को डायलेट करने के लिए कि मान लो कि वहाँ पे कोई स्टोन फंसा है और वो अच्छे से आगे नहीं जा पा रहा, तो उसके लिए एक जगह बनाने के लिए आपकी पेशाब की जो नली है उसको डायलेट करने के लिए, उसको थोड़ा बड़ा करने के लिए टैम्सुलोसिन के टैबलेट खासकर प्रिस्क्राइब की जाते हैं। यहाँ पे एक उसका मार्केटेड फॉर्मुलेशन हम देख रहे हैं वेल्टाम पॉइंट टू वाला। तो दो या तीन टैबलेट या फिर दिन में दो टैबलेट ये दी जाती है हर छः या आठ घंटे के टाइम इंटरवल पे। और ये सभी से ठीक नहीं हो रहा तो एक आखिरी ऑप्शन जो रहता है वो है सर्जरी का, कि लिथोट्रिप्सी की जाती है कि अगर किडनी स्टोन है और किडनी स्टोन के कारण पेशाब में खून आ रहा है तो जो शॉक वेव्स होते हैं वो आपके जो स्टोन है उसको ब्रेक कर देते हैं और यूरिन के थ्रू वो स्टोन मतलब शरीर में से बाहर निकलते हैं। मतलब कि मान लो कि ऐसा कोई बड़ा स्टोन है तो लिथोट्रिप्सी के कारण वो एकदम ऐसे छोटे-छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं और वो इजीली आपके यूरिन के थ्रू शरीर में से बाहर निकल जाते हैं। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो यहाँ पे क्लिक करके ये वाला वीडियो भी देख सकते हैं कि जिसमें भी मैंने आपको काफ़ी अच्छी डिटेल में समझाया है ये बीमारी के बारे में। तो ज़रूर से मेरा ये वीडियो देखें और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें ऐसे ही बहुत सारे हेल्थ रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए, और हमारी जो बुक है उसको भी आप परचेस कर सकते हैं। So good luck and all the best.